नमस्कार दोस्तों, मैं विशेक आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, मेरे चानल वंडरिंग योगा है दोस्तों, आज हम बात करेंगे बैट टाइम योगा की यानि की आप अपने विस्तर या बेट पर जा रहे हैंगे, और आपको बिलकुल भी नीद नहीं आ रहे हैं आप सोने के लिए कोशिश कर रहे हैं लेकिन आधे एक घंड़े तक सो नहीं पा रहे हैं लगातार आपके मने बश तो किस तरह का योगा आपको करना चाहिए जिससे आपको साउंड स्लीप आए और आपको ये सारी दिक्ते नहाएं तो आईए चलिए फटाफट से शुरू करते हैं आज का विडियो सबसे पहले अपने पीट के बर लेड़ जाए दोनों हाथों को कंधे के बराबर खोल दीजिए धीरे धीरे दोनों पैरों को मोड लीजिए और शौंस छोड़ते हुए एक तरफ ले करके जाएं शौंस भरते हुपर आएं शौंस छोड़ते हुए दूसरी तरफ ले करके और गर्दन को हर बार अपोजर्ट दिशा में ले करके जाएं इससे पूरी तरह से आपकी कमर रिलाक्स हो जाएगी धीरे धीरे दोनों हाथों को वापस लाएं पैरों को सीधा खोल दें अगला भ्यास धीरे से पैर को मोड़ें और बाई तरफ उसे खोल दें जमीन पे पूरी तरह से रिलाक्स करें गहरे लंबे शाँस पढ़ें गहरे लंबे शाँस हो जिए फिर धीरे से पैर को उठाते हुए च्छाती के पास लेकर के आएं अपनी शमतानुसा खचाब उतबंद करें धीरे धीरे पैर को सामने की तरफ खोल दें दूसरे पैर को लेकर के आएं, घुटने को मोड़ते हुए, जमीन पर गिरा दें, दो से तीन गहरे लंबे शौंस लें, धीरे धीरे पैर को वापस उठाएं, और पैर को मोड़ते हुए, हाथों से ग्रिप करते हुए, चेस्ट के पास लेकर के आएं, खिचाव अनुभब कर धीरे धीरे पैर को वापस छोड़ें, वजरासन में बैट जाएं, शौंस भरते हुए, दोनों हाथों को उपहले करके जाएं, शौंस छोड़ते हुए, धीरे से हाथों को सामने रखें, सर को जमीन पर रख लें, गहरा लंबा शौंस लें, गहरा लंबा शौंस लें, अग करेंगे इसका डीटेल्ड वीडियो बनाये हुआ है आप नीचे लिंक में अवैलेबल है आप जाके देख सकते हैं धीरे से वापस आने के बाद गहरे लंबे शौंस दोसे दीन बाद देंगे दोस्तों आपने देखिए कितनी सिंपल और सरल टेकनीक है आप इसको डेली अपने रूटीन में शामिल करिए जब भी आप सोने के लिए जा रहे हैं और आप आपको बिल्कुल अच्छी सी नीद आएगी और आप बिल्कुल कहते हैं घोड़े बेच करके सो जाएगे तो आज के लिए योग करते रहे हुश रहे हैं आप सभी का धन्यवाद